हे सेल्स, कैसे हो आप सब? आई होप सब बहुत मस्त होंगे, सबकी पढ़ाई भी काफी मस्त चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो बहुत सारी रिक्वेस्ट मुझ पे आई थी कि मैम एग्जाम में टाइम मैनेज नहीं हो पाता है, टाइम मैनेजमेंट इश्यूज आते हैं, तो इसका आज सोल्यूशन लेकर के मैं आपके लिए ये सेशन लेकर के आई हूँ। तो मेक श्योर करना कि आप स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा सेशन अटेंड करो, ताकि आपको पता चल जाए कि आपको अपने एग्जाम टाइम में, प्री बोर्ड्स में और बोर्ड्स में अपना टाइम कैसे मैनेज करना है। भाई बोर्ड्स में तो टाइम बाद में देखा जाएगा, लेकिन अगर आपने प्री बोर्ड्स में अपना टाइम मैनेज कर लिया तो I am damn sure, hundred and one percent sure, guaranteed हूं मैं कि आप अपने बोर्ड्स एग्जाम में जरूर फोड़ करके आओगे और टाइम मैनेज भी जरूर कर पाओगे। चलो तो let's begin with our session कि आपको एक्चुअली में करना क्या-क्या है अगर आपको अपने एग्जाम में टाइम मैनेज करना है। देखो एक सिंपल सा फंडा बताऊंगी, वो ये है कि प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। ये थ्री पी का रूल है। जितना प्रैक्टिस हो सके उतना मॉक टेस्ट पेपर्स लगाओ एज मच एज पॉसिबल। देखो अब तक आपका ऑलमोस्ट सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, अब आप, आ, मॉक टेस्ट पेपर पे ही फोकस करो। और प्री बोर्ड जो होते हैं ना वो मॉक टेस्ट पेपर ही होते हैं, जहां पे आपको तीन घंटे एक जगह पे चुपचाप बैठ करके अपना एग्जाम पेपर देना होता है। तो भाई अगर एग्जाम पेपर दोगे ना तो क्या होगी, राइटिंग स्किल्स भी अच्छी होगी और स्पीड इंप्रूव होगी। क्या होगी? स्पीड इंप्रूव होगी। तो स्पीड अगर इंप्रूव करनी है तो जितने हो सके अभी से ही मॉक टेस्ट पेपर लगाना स्टार्ट कर दो। क्लियर गोल सेट करो अपने प्री बोर्ड्स के लिए और अपनी मिस्टेक्स चेक करो जो आपने मिड टर्म्स के एग्जाम में की थी, जिसकी वजह से टाइम प्रॉपरली चेक करो, रिव्यू करो कि टाइम मैनेजमेंट इशू की वजह से आपने क्या गलतियां करी और कहां कहां पे आप लैक कर रहे थे। ठीक है, तो ये चीजें फॉलो करनी है। उसके बाद learn and write your long answers, जिसमें आपको क्या आती है, लेजीनेस। भाई मैंने भी ये गलती करी थी, मुझे इतनी आलस आती थी, इतनी लेजीनेस फील होती थी कि मैं अपने लॉन्ग आंसर्स जो होते थे ना वो बस ऐसे ही माइंड में लर्न कर लेती थी और उसको लिख करके प्रैक्टिस नहीं करती थी। इससे एक साइड इफेक्ट पता है क्या हुआ, ये हुआ कि मेरी स्पीड इंक्रीज नहीं हुई थी। लॉन्ग आंसर्स जितना बार बार लिख करके देखोगे उतनी जल्दी याद भी होंगे और साथ साथ में आपकी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ स्पीड भी इंप्रूव होगी। देखो time management is directly proportional to your writing speed. जितना जल्दी लिख पाओगे, जितना अच्छे से लिख पाओगे, उतना ही जल्दी टाइम पे कंप्लीट हो पाएगा पेपर। और इसके साथ साथ एक और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, वो आपका है कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग। कंसेप्ट अंडरस्टैंड है, टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हैं, तो अपने आप ही राइटिंग स्पीड तेज होगी, अपने आप ही टाइम मैनेज हो जाएगा। अगर वो टॉपिक आपको आता ही नहीं होगा तो सारा टाइम उसको सोचने में ही निकाल दोगे, और ऐसा तब होगा जब आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या अपने टीचर के इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके नहीं जाओगे। तो क्या करना है भाई, कंसेप्ट को, टॉपिक को क्लियर रखो। आई होप अब तक तो सब कुछ क्लियर हो चुका होगा, नहीं क्लियर हुआ है तो Vedantu class ninth and tenth का को सब्सक्राइब कर लो, सारे कंसेप्ट यहीं वन स्टॉप सोल्यूशन की तरह क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद भाई जब मॉक टेस्ट पेपर लगाना स्टार्ट करोगे अपने आप ही स्पीड एनहांस होगी, और जैसे ही स्पीड एनहांस होगी टाइम मैनेजमेंट अपने आप ही कर पाओगे, ठीक है। और जो लास्ट की गलती मैंने की थी ना कि वो मैं न्यूमेरिकल्स, मुझे न्यूमेरिकल से खतरनाक डर लगता था भाई। मेरी मैथ्स तो आपको पता ही है, जब मैं थ्री इंटू टू फाइव बोल सकती हूँ तो कुछ भी हो सकता है, थ्री टू जा सिक्स होता है, जबकि मैंने कुल्लू सर को क्या बोला था, three into two equals to five. तो ये होती है सिली मिस्टेक्स, ठीक है। सिली मिस्टेक्स में एक सिली मिस्टेक मैंने भी ये कही थी कि मैं माइंड में बड़ा बन करके अपने आप को आर्यभट्टा समझती थी <laughs> और मन में कुल्लू भैया समझती थी कि मन में मैंने मस्त कैलकुलेशन की है अपने न्यूमेरिकल्स के भी और मैथ्स की क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी की है मन में। भाई देख रहे हो मेरा अटमोस्ट लेवल का सैवेज सैवेजनेस की भाई मैम इतनी खतरनाक है कि उन्होंने माइंड में अपने न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे। तो जब माइंड में न्यूमेरिकल सॉल्व किए ना तो प्रैक्टिस तो ऐसे भी नहीं हो पाई, और प्रैक्टिस जब नहीं हो पाएगी ना तो न्यूमेरिकल सॉल्व करना आएगा ही नहीं, ठीक है, आएगा ही नहीं। तो जो हो सकता है, जैसे भी हो सकता है, कैसे भी करके डेली मैथ्स के तो न्यूमेरिकल्स और फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स तो डेली ही सॉल्व करने हैं। क्या करने हैं, डेली ही सॉल्व करने हैं। और आ जाती है लास्ट की एक और बात, वो ये कि डायग्राम्स। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये बोला है कि मैम डायग्राम्स की प्रेजेंटेशन की वजह से, डायग्राम्स ड्रॉ करने की वजह से ना टाइम बहुत चला जाता है। तो ये इसलिए जाता है क्योंकि ये सोचते हो ना कि एग्जाम के तीन दिन पहले या एग्जाम डेज के गैप में ही बस डायग्राम प्रैक्टिस करोगे तभी रट जाएंगे और हम बना करके आ जाएंगे। ऐसा पॉसिबल नहीं है। अभी से ही डायग्राम की प्रैक्टिस करोगे, डेली प्रैक्टिस करोगे, अपने आप ही फ्लुएंसी इंक्रीज होगी, अच्छे अच्छे डायग्राम बना पाओगे, प्रॉपरली उनको लेबल कर पाओगे और टाइम अपने आप ही मैनेज हो जाएगा डायग्राम के साथ। बेसिकली डायग्राम का जो क्वेश्चन होता है वो बायो में बहुत पूछा जाता है, तो बायो में टाइम मैनेजमेंट इश्यूज ऐसे ही आते हैं जब आप लिख करके प्रैक्टिस नहीं करते हो। लिखोगे, सिंक्रोनाइज होंगे हाथ, टाइमली टाइम वॉच, भाई वॉच स्टॉप वॉच चालू करो, स्टॉप वॉच में लिखो कि भाई 20 मिनट में मुझे तीन आंसर्स कंप्लीट करने हैं, 20 मिनट में तीन लॉन्ग आंसर्स लिख करके कंप्लीट करो, कैसे नहीं होंगे मैं भी देखूं। फिर उसके बाद 20 मिनट में ये टारगेट रखो कि मैं तीन दिन आपने क्या कि 20 मिनट में तीन क्वेश्चंस लिख रहे हो आप, लॉन्ग आंसर्स वाले बात कर रही हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद रखो 20 मिनट में मैं चार क्वेश्चंस लिखूंगा, ऐसे 20 मिनट में पांच क्वेश्चंस लिखूंगा। इसी तरीके से कंटिन्यूअसली प्रॉपर एक प्लेस डिसाइड करो जहां पर स्टॉप वॉच लगा करके तीन घंटे का पूरा मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करो। भाई मैंने अपने इंग्लिश के एग्जाम में ऐसे ही मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व किए थे तीन घंटे कंटिन्यूअसली बैठ करके। आपको पता है मेरी मैम ने मुझे चैलेंज किया था कि मैं इंग्लिश का पेपर छोड़ करके आऊंगी, मैं नहीं कर पाऊंगी टाइम पे। और आप लोगों को पता है मैंने अपना इंग्लिश का पेपर जब मैंने मॉक टेस्ट पेपर दिया था दस मिनट पहले कंप्लीट किया था मैंने अपना इंग्लिश का पेपर।
मेरी मैम इतना इंप्रेस हो गई थी इंग्लिश की कि पूछो नहीं। मैंने मतलब 10 मिनट पहले अपना इंग्लिश का पेपर खत्म किया था, जबकि वो मुझे चैलेंज कर चुकी थी कि मैं अपना पेपर टाइम पे नहीं खत्म कर पाऊंगी, मुझसे पेपर छूटेगा ही छूटेगा। मेरा, मेरा कोई क्वेश्चन नहीं छूटा। इवन लास्ट में 10 मिनट मेरे पास एक्स्ट्रा ही बच गए थे, जिसमें मैंने अपना पूरा चे-, पेपर चेक किया वापस से कि मेरे से कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया जिसके ऊपर मैम मुझे ये चीजें बोल सकती हैं। देख रहे हो, मतलब जब तक आपका खुद से डिटरमिन्ड होकर के मन नहीं बनेगा कि हाँ मुझे टाइम मैनेजमेंट करना है, तब तक टाइम मैनेजमेंट नहीं होगा। तो क्या करना है, प्रॉपर टाइम टेबल बना लो। Start with the unknown. Unknown नहीं बनना है मतलब मॉक टेस्ट पेपर जितना प्रैक्टिस हो सके मॉक टेस्ट पेपर शेड्यूल करो, और वो भी शेड्यूल के साथ। स्टॉप वॉच लगाओ भाई, स्टॉप वॉच का यूज करके लगाओ अपने मॉक टेस्ट पेपर। जितना ज्यादा मॉक टेस्ट पेपर लगाओगे स्पीड उतनी इंप्रूव होगी, टाइम अपने आप मैनेज होगा एंड चक दे फट्टे मस्त फोड़ करके आओगे अपने प्री बोर्ड्स और बोर्ड्स के एग्जाम में। तो आई होप अब समझ में आ गया होगा सबको कि अपना टाइम कैसे मैनेज करना है एग्जाम के टाइम पे। तो अगर सेशन पसंद आया हो तो hit the like button and subscribe to the channel. साथ साथ में अपने बाकी सारे फ्रेंड्स को भी ये सेशन शेयर कर देना जिनको लगता है कि वो टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं प्री बोर्ड्स के एग्जाम में। और अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग सेशन के डे टू डे नोटिफिकेशंस चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और अगर आपको मुझे फॉलो करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, खुशबू डैश भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। So hit the like button and subscribe to the channel also, share with your friends. And अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो बाय बाय एंड टेक केयर।